धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ से मैं आपके साथ हूँ अकरम रईस खान। एक तरफ एक ऐसी शख्सियत है कि जिसकी लिखी हुई किताबें ऑक्सफोर्ड में पढ़ाई जाती हैं और पढ़ाते हुए वहाँ के जो प्रोफेसर होते हैं वो देश के पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह की शख्सियत का जिक्र करना नहीं भूलते, उस पर खासी चर्चा करते हैं। ये एक शख्सियत है और एक शख्सियत है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो वर्तमान समय में देश के प्रधानमंत्री हैं। रोजाना नए जुमलों के साथ लोगों के सामने आते हैं, बयानबाजियां करते हैं, भाषण भी बन के चले जाते हैं, जमीन पे उनका कुछ दिखाई नहीं देता, उनकी लिखी हुई किताब तो लोग क्या पढ़ेंगे। ये अलग बात है कि वो हर साल अवतरित हो जाते हैं और कहते हैं एग्जाम होने वाला है, मैं बच्चों से बात करने आया हूं ताकि उनकी टेंशन कम हो जाए। लेकिन इन दोनों प्रधानमंत्रियों के बीच एक शख्सियत आ गई है, वो है Dr Harsh Vardhan. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं जी, दिल्ली के अंदर भाजपा के बड़े नेताओं में शुमार किए जाते हैं। वैसे आम आदमियों से अगर आप इनके बारे में बात करेंगे तो लोग कहेंगे कि Dr Harsh Vardhan यहाँ शरीफ आदमी है। मैं भी आपसे पर्सनली अगर पूछेंगे तो यही कहूँगा कि Dr Harsh Vardhan यहाँ शरीफ आदमी है। लेकिन इस भगवा ब्रिगेड में आने के बाद लगता नहीं है कि कोई शरीफ बसता है, क्योंकि सत्ता में बने रहना है और उसको सीट पर बैठाया गया है तो उसे अपनी भक्ति तो करनी पड़ेगी। तो दो चीज़ें Dr Harsh Vardhan के हवाले से इन दोनों शख्सियत के बारे में आपके सामने रखने जा रहा हूं। एक तरफ वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कोरोना योद्धा की तरह पेश कर रहे हैं, बता रहे हैं कैसे गुणगान कर रहे हैं, वो आपके सामने रखूंगा। और दूसरा एक ऐसी शख्सियत जिसकी किताबें ऑक्सफोर्ड तक में पढ़ाई जाती है, उनको लेकर किस तरीके की टीका टिप्पणी कर रहे हैं स्वास्थ्य मंत्री होते हुए, जबकि हमारा कहना यह है कि उनको तो इस मामले में जवाब भी नहीं देना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने पत्र जो लिखा था, यानी कि मनमोहन सिंह ने जो पत्र लिखा था वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखा था। नरेंद्र मोदी को जवाब देना चाहिए था, यानी कि समकक्ष को जवाब देना चाहिए था, जो दूसरी कैटेगरी में आते हैं, दूसरी क्लास के आ, मंत्री हैं। भाई ये तो दूसरी क्लास के मंत्री हुए ना, प्रधानमंत्री के सामने इन्हें जवाब नहीं देना चाहिए। लेकिन भाजपा का चरित्र यही है कि पूछो किसी से जवाब कोई देता है। ठीक उस तरीके की सरकार चल रही है जैसा किसी जमाने में आपके मोहल्ले में रामलीला चलती थी। अरे नत्थू राम नहीं आया चाय वाला इस बार, हनुमान जी किसको बनाएंगे? ठीक है, उस पान वाले को पकड़ ला, उसको जाके हनुमान जी बना दो। ये चरित्र इस सरकार का बन के रह गया, पूछे किसी से बोलता कोई है। अब मैं आपके सामने बारी बारी से चारों चीजें रखने जा रहा हूं। चार चीजें इसलिए क्योंकि दो बयान मैं निकाल के लाया हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के। कल उन्होंने जो ऐतिहासिक ओजस्वी भाषण दिया है अपना कोरोना को लेकर, एक प्रधानमंत्री का भाषण है क्या वो आप खुद सुनिएगा। लेकिन पहले आप ये खबर देखना शुरू करिए। आपको याद होगा कि प्रधान पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने एक पत्र लिखा, उसमें उन्होंने बहुत सारे सुझाव दिए सरकार को, कुल मिला के पांच सुझाव दिए और सीधा पत्र प्रधानमंत्री को लिखा। कहा कि ये जो जितनी कंपनियां हैं इनका लाइसेंस जो है वो आसान किया जाना चाहिए ताकि वो अपनी प्रोडक्शन बढ़ा सकें।
दूसरे, उनकी मदद की जानी चाहिए जो कंपनियाँ वैक्सीन तैयार करें। तीसरे, ये कहा कि जो ये पैंतालीस साल की उम्र आप लोगों ने लगा रखी है इसको ख़त्म कर देना चाहिए। इसी तरीके से कुल मिला के उन्होंने पाँच सुझाव दिए। इस पर जवाब देना चाहिए था किसको? नरेंद्र मोदी को, जो वर्तमान समय में प्रधानमंत्री है। उन्होंने तो जवाब नहीं दिया, उस पर लेटर लिख दिया बाकायदा Dr Harsh Vardhan ने। और Dr Harsh Vardhan का जो लेटर है वो कुछ इस तरीके से निकल के आता है, जब आप उसका पूरा सार समझने की कोशिश करेंगे। अरे मनमोहन जी आप बोल रहे हैं, आपकी तो कांग्रेस वाले ही नहीं सुनते हैं। चलिए आप इतने अच्छे सुझाव दे रहे हैं, कम से कम कांग्रेस वाले ही इनको मान ले। आपने जो पत्र में जानकारियां दी हैं, शायद लिखने वाले ने आपको बताया नहीं, ये तो पुराने 11 अप्रैल को ही पूरा हो चुका है। आप 18 अप्रैल को ये पत्र लिख रहे हो, आप जो जो चीज़ों की डिमांड कर रहे हो ये हम सब लोग पहले कर चुके हैं। इस तरीके से इसे बदतमीजी कहेंगे खुल्लम खुल्ला। आप उस लायक नहीं हैं कि Manmohan Singh की शख्सियत पर सवाल करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जवाब देना चाहिए था, लेकिन दिया भैया, रोक कौन सकता है, सत्ता में बैठे हैं और वो चीज़ से चाहे वो कराएं, जिसके लिए जो चाहे वो करें। तो इस तरीके से ये जवाब दिया गया है। लेकिन कल दूसरी तस्वीर अब आपके सामने रख रहा हूं, देख लीजिए वो किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कोरोना योद्धा बता रहे हैं, उनकी जबानी सुन लीजिए।
आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी स्वयं एक कोरोना योद्धा की तरह जो है दिन रात इस लड़ाई को लड़ने के लिए चौबीसों घंटे वो मीटिंगें करते हैं, अपने अधिकारियों से विचार विमर्श करते हैं। कल भी उन्होंने देश के वरिष्ठ मेडिकल प्रोफेशनल्स के साथ डिटेल में मीटिंग की, उसके बाद फार्मास्यूटिकल कंपनीज से मीटिंग की। अभी हमारी मीटिंग के बाद थोड़ी देर के बाद वो स्वयं वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स के साथ मीटिंग करने वाले हैं। और किस प्रकार से उन्होंने जो ऐतिहासिक वैक्सीनेशन का कैंपेन 16 जनवरी को लॉन्च किया, वो किस तेजी से आगे बढ़ रहा है, उससे जुड़ी हुई पॉलिसी कितनी वाइब्रेंट है, कितनी डायनामिक है, उसमें भी आने वाले 1 मई से कितने बड़े चेंजेस होने वाले हैं। तो सरकार हर चीज़ों के प्रति पूरी तरह से सजग है।
सुन लिया आपने। अब दोनों चीज़ें आपके सामने आ चुकी हैं। Dr Harsh Vardhan के मुताबिक डॉक्टर Manmohan Singh का पत्र कोई और लिखता है और शायद नरेंद्र मोदी अपना भाषण खुद लिखते हैं। अब ये भी क्लियर कर देना चाहिए था कि नरेंद्र मोदी का भाषण कौन लिखता है, क्योंकि हमने नहीं जाना है आज तक कि कोई जितने भी ये नेता हैं ये खुद अपने भाषण लिखते हैं, इनके भाषण ही कोई और लिख के देता है, स्क्रिप्ट कोई और तैयार करता है, उसके बाद ये सिर्फ बोलते हैं। ये अलग बात है कि किसी का जहन इतना अच्छा है कि वो बगैर देखे सामने ऐसे ही रख के इशारों इशारों से चीज़ें पढ़ देता है, और किसी का जहन ऐसे होता है कि वो देख देख के तमाम चीज़ों को पढ़ते रहता है। ये एक अलग मुद्दा हो सकता है। तो अब यहाँ बात कर लेते हैं उनके कोरोना योद्धा प्रधानमंत्री की। तो वो कह रहे हैं युवा ही नहीं बच्चे भी जिद पर हट जाएं, परिवार के लोगों को घर से बाहर ना जाने दें, मोहल्ले से बाहर ना जाने दें।
मेरा युवा साथियों से अनुरोध है कि वो अपनी सोसाइटी में, मोहल्ले में, अपार्टमेंट्स में छोटी छोटी कमेटियाँ बनाकर कोविड अनुशासन पालन करवाने में मदद करें। हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंटेनमेंट जोन लगाने की जरूरत पड़ेगी, न कर्फ्यू लगाने की जरूरत पड़ेगी और लॉकडाउन का तो सवाल ही नहीं उठता है, आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। स्वच्छता अभियान के समय देश में जागरूकता फैलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की थी। छोटे छोटे बालक, पांचवी, सातवीं, आठवीं, दसवीं में पढ़ने वाले, उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया था। उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था। आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेष तौर पर कहना चाहता हूँ। मेरे बाल मित्र, घर में ऐसा माहौल बनाइए कि बिना काम, बिना कारण घर के लोग घर से बाहर न निकले। आपकी जीत बहुत बड़ा परिणाम ला सकती है।
अब इस वीडियो के सामने आने के बाद या इस बयान के सामने आने के बाद सवाल पूछा जाना चाहिए प्रधानमंत्री से कि बच्चों से भी काम लेंगे, युवाओं से भी काम लेंगे, आप क्या कर रहे हैं, आपकी सरकार क्या कर रही है, इस बात का जवाब भी तो दिया जाए। आप क्या कर रहे हैं, इसका जवाब ना देके उन्होंने आगे एक वीडियो रखा जो हमने आपके लिए निकाला, उसमें कह रहे हैं साहब समाज बहुत कुछ बदलाव कर सकता है, लोग एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, आजकल ऐसी तस्वीरें सामने आ रही है, मैं चाहूँगा कि ऐसी तस्वीरें और ज़्यादा सामने आए। सुन लीजिए,
आज हम अपने चारों ओर देख रहे हैं कि कैसे कई लोग, कई सामाजिक संस्थाएँ जरूरतमंदों तक मदद पहुँचाने में दिन रात जुटे हैं। दवाई पहुंचाना हो, खाने या रहने की व्यवस्था करनी हो, लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं। मैं इन सभी के सेवा भाव को आदरपूर्वक नमन करता हूँ और देशवासियों से अपील करता हूँ कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देशवासी आगे आएँ और जरूरतमंदों तक मदद पहुंचाएँ।
ये भी आपने सुन लिया। तो समाज के लोग ही मदद करेंगे, समाज ही सब कुछ करेगा, सरकार क्या करेगी? फिर आखिर सरकार को क्या सिर्फ सत्ता करने के लिए बैठा रखा है? और क्या ये वाकई में कोरोना योद्धा प्रधानमंत्री के भाषण है जो उन्होंने कल 19 मिनट का भाषण दिया, उसमें से कुछ क्लिप निकाल के हमने आपके सामने रखने की कोशिश की है। ये क्या वाकई में कोरोना योद्धा प्रधानमंत्री के भाषण है? सोचिएगा आप कभी। कुछ चीज़ें उभर रही थी, मुझे लगा आपके सामने रखा जाना चाहिए। इस पूरे मामले को लेकर कांग्रेस ने भी बड़ा हमला बोला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण को लेकर।
रणदीप सुरजेवाला ने कहा है कि यात्री अपने सामान यानी कि जान की स्वयं रक्षा करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाथ झाड़ लिए हैं, ये लोग कुछ नहीं करेंगे। इसके अलावा तमाम राजनीतिक पार्टियां भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस बयान की, इस भाषण की आलोचना कर रही हैं। लोग कह रहे हैं हमें ऑक्सीजन चाहिए, भाषण नहीं चाहिए। लेकिन भाषण जारी है क्योंकि भाषण से ही आज पूरा देश चल रहा है। टीवी स्टूडियो से देश की राजनीति सेट की जा रही है, लोगों का दिमाग सेट किया जा रहा है। यही दो चीज़ें फल फूल रही हैं पिछले पाँच सात साल के दौरान और शायद आगे भी यही सब चीज़ें चलती रहेंगी। आप बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।